जिस दिन बाबा जी की पूरी नज़र तुम पर पड़ी ना, सबसे पहला पीला बुलडोजर तुम्हारे ही घर जाएगा।
इतने मंत्री अभी तक जिंदा कैसे बैठे हैं? इतने नेता जिंदा कैसे बैठे हैं? अखिलेश यादव जिंदा कैसे बैठा है? तेजस्वी यादव जिंदा कैसे बैठा है? क्या वो मर गए? लेकिन कोई भी अपराधी जो मरा है यूपी में, वो क्या गाड़ी पलटने से मर गया?
नहीं, लेकिन
अतीक का काला काल खत्म, सूर्योदय शुरू। अब अतीक को तो एक ना एक दिन मरना ही था, वो मरा। ये बहुत हर्षोल्लास का माहौल है, दिवाली होली का माहौल है हमारे लिए। वो अब atique ahmed नहीं, अब वो अतीत अहमद हो चुके हैं। यूपी में सबसे बड़ा हिंदुत्व का चेहरा कौन? हमारे योगी जी।
अतीक मरने से कुछ दिन पहले atiq ahmed का बयान आया था कि मुझे मार दिया जाएगा। क्या लगता है इसमें पुलिस की नाकामी साफ नजर आ रही है?
पहली बात तो सर एक करेक्शन कर देना चाहूँगा, वो अब atique ahmed नहीं, अब वो अतीत अहमद हो चुके हैं, ठीक है, अब वो अतीत बन चुके हैं। और जहाँ तक रही बात समर्थन करने की, जो अभी भाई बोल रहे थे ना, मैं बिल्कुल उनसे सहमत हूँ। ये सारा का सारा सपा और कांग्रेस की मिलीजुली भगत है जो इन्होंने अतीक को मरवा दिया। क्योंकि मैंने खुद ने पर्सनली देखा, atiq ahmed के कुत्ते के साथ मुलायम सिंह की और अखिलेश की फ़ोटो वायरल हुई, ये लोग हाथ मिलाते हुए। अतीक ने भी कई बार संकेत दिए हैं कि मैं मुलायम जी को देखना चाहता हूँ प्रधानमंत्री बनता हुआ। तो कहीं ना कहीं अतीक और अखिलेश जी के गहरे संबंध थे। अतीक के बहुत सारे पैसे मुलायम जी के उसमें रैली में भी खर्चे हुए हैं। तो ये सब चीज़ों का खुलासा atiq ahmed करने वाला था, ऑलमोस्ट कर ही चुका था। वो एक चिट्ठी द्वारा कुछ दिन बाद मुख्यमंत्री जी को मिल जाएगा, इसी के डर से इन्होंने इसको मरवा दिया। और साथ में एक पुख्ता सबूत देने के लिए कि ये कहीं ना कहीं योगी जी की साजिश है, मरवाने के बाद जय श्री राम के नारे भी लगवा दिए। क्यों? यूपी में सबसे बड़ा हिंदुत्व का चेहरा कौन? हमारे योगी जी, जो कि बीजेपी का भी एक तरीके से सबसे बड़ा चेहरा है। तो कहीं ना कहीं, और आजकल वायरल भी हो रहा है, बहुत लोग जानने भी लगे हैं कि यूपी में सबसे सबसे कड़ी सुरक्षा व्यवस्था यूपी में, योगी मॉडल यूपी का, बुलडोजर मॉडल, एनकाउंटर मॉडल, सब एकदम सुपर हिट।
सुरक्षा व्यवस्था के बाद भी यह घटना हुई है। आप बोल रहे हैं कि सुरक्षा व्यवस्था बहुत अच्छी है,
इसके पीछे एक सबसे बड़ा कारण है। अब मारने वाला कौन? मीडियाकर्मी। मीडियाकर्मी के भेष में आए हुए तीन आतंकी, ठीक है। अगर और वो एरिया कौन? पूरा लोकल मार्केट, वहाँ पे सब लोकल, आजू बाजू सब लोकल दुकान थी। अगर योगी जी मीडिया वालों को जाने से रोके तो आप जैसे पत्रकारी आवाज़ उठाओगे कि नहीं नहीं लोकतंत्र खतरे में है, चौथा स्तंभ खतरे में है, मीडिया वालों को बोलने नहीं दिया जाता, जाने नहीं दिया जाता।
आईडी प्रूफ होता है सर।
आईडी प्रूफ वो भी पहन के आए थे सर, उनके गले में आईडी प्रूफ लटका हुआ सबने देख लिया। तो वो कहीं ना कहीं मीडिया के आड़ में आए थे। तो वो तो आप मीडिया वालों को भी समझने की बात है ना कि हमारी लिमिटेशंस कितनी है। अब वहाँ पर धड़ाधड़ धड़ाधड़ 40 से 50 गोलियां चली, अब क्या पता गलती से किसी एक मीडिया वाले को लग जाती तो भी योगी जी बदनाम होते, उनको ना जाने दे तो भी योगी जी बदनाम हो। तो आजू बाजू से कहीं भी कुछ भी अच्छा भी करेंगे तो भी चार लोग खींचने के लिए खड़े ही हैं। तो मैं कहूँगा देखो, अतीक को तो एक ना एक दिन मरना ही था, वो मरा। ये बहुत हर्षोल्लास का माहौल है, दिवाली होली का माहौल है हमारे लिए। लेकिन जो तरीके से मारा गया मैं उसके सख्त खिलाफ हूँ। और जो मरे हैं ना, वो सोच रहे हैं कि मैं हिंदुत्व का जय श्री राम के नारे लगा के बच जाऊंगा। मैं कहना चाहूँगा बेटा थोड़े दिन ठंड लग रो, जिस दिन बाबा जी की पूरी नज़र तुम पर पड़ी ना, सबसे पहला पीला बुलडोजर तुम्हारे ही घर जाएगा। और तुम भी उसी जिस तरीके से अतीक मारा है ना, उस तरीके से तुम भी बीच रास्ते में मारे जाओगे।
जिस तरीके से आज पटना में नारे लगाए गए कि अतीक अमर रहे, क्या कहना चाहेंगे उसको?
और कुछ नहीं, सरकार, वहाँ की सरकार जो है राज्य की, जो नीतीश कुमार है और तेजस्वी यादव है, वो एक्सपोज हो गए, क्योंकि उनके पास भी वोट लेने के लिए अब कांग्रेस का तुष्टिकरण ही तो बचा है। ये तुष्टिकरण ही तो है। उनका मंत्री टाइम्स now नव भारत पे आज कॉल पे बोल रहा है कि सरकार नज़र रखे हुए है। अरे भाई, तुम्हें नज़र रखने की ज़रूरत है या उसको बंद कराने की ज़रूरत है? नज़र रख के क्या मतलब, मूवी चल रही है, फिल्म चल रही है जो उसको देख रहे हो बैठे बैठे? ये फिल्म देख रहे हैं बैठे बैठे कि देखो हिंदुओं के सामने क्या किया जा रहा है, अतीक अहमद जिंदाबाद बोला जा रहा है। एक कुछ नहीं, एक सामाजिक आतंकवादी था वो, इससे ज़्यादा कोई छवि नहीं थी। यहाँ मीडिया वाले बोल रहे हैं 4-5 बार का विधायक, 2 बार का सांसद, ये बोलो ना वो विधायक और वो सांसद जो सामाजिक आतंकवाद था, जिसने केवल और केवल कुछ नहीं किया दूसरे धर्म वालों को जो थे।
अदालत में पहुंचने से पहले मुजरिम मार दिए जाते हैं, ठीक है। तो अब विपक्ष कह रहा है कि जब क्या सारा जिम्मा पुलिस को ही दे दिया गया तो कोर्ट में बैठे वकील क्या करेंगे?
एक बात बताओ, अगर अदालत में पहुंचने से पहले अगर सारे मुजरिम मार दिए जाते हैं तो आज भारत की जेलें खाली ना हो जाती? भारत की जेल में जो है वो आधे से ज़्यादा तो वही है जिन पे मुकदमे चल रहे हैं। इतने मंत्री अभी तक जिंदा कैसे बैठे हैं? इतने नेता जिंदा कैसे बैठे हैं? अखिलेश यादव जिंदा कैसे बैठा है? तेजस्वी यादव जिंदा कैसे बैठा है? क्या वो मर गए? मर गए? सब तो जिंदा बैठे हैं, इतने दिन भी तो सब जिंदा ही थे, अभी भी जिंदा है। और दूसरी बात, एनकाउंटर है उसको गलत नज़र से क्यों देखा जाता है? मैं बार बार हर चैनल पे बोल रहा हूँ, आपके चैनल पे भी बोल देता हूँ, मेरे भाइयों सुन लो, एनकाउंटर संविधान का हिस्सा है। एनकाउंटर क्या लीगल नहीं है? मुझे एक बात बताइए, एनकाउंटर क्या कानून में नहीं आता? क्या कोई गाड़ी पलटने से मरा है? मुझे एक बात बताइए, कोई भी अतीक अहमद हो या कोई भी हो, अतीक अहमद तो चलो अब अपनी खुद की मौत मरा है, लेकिन कोई भी अपराधी जो मरा है यूपी में, वो क्या गाड़ी पलटने से मर गया?
नहीं, लेकिन पुलिस की सुरक्षा के बीच में मार देना ये गलत है।
सर इस चीज़ की हम भर्त्सना करते हैं कि पुलिस की सुरक्षा में मारा गया, लेकिन क्या मीडिया उसके लिए जिम्मेदार नहीं है कुछ हद तक? मुझे एक बात बताइए, वो मीडिया क्या दिखा रही है? उसका मूतना दिखा रही है, उसका अगना दिखा रही है। सर वो है क्या? उसको मॉडल बनाने की ज़रूरत है एक? भारत में कितने मुद्दे हैं आज, उन मुद्दों पे क्यों नहीं बात हो रही है? आज G20 का डेलीगेशन कहाँ है, किसको पता है? कितने मीडिया वालों को पता है? मुझे ये बताइए। क्या इस चीज़ को जानने की ज़रूरत नहीं है? क्या ये जानने की ज़रूरत नहीं है G20 की अध्यक्षता बोलने का मतलब है कि जब तक G20 की अध्यक्षता रहेगी तब तक यहाँ पे कोई ना कोई डेलीगेशन आया हुआ रहेगा। हमारे बच्चों को ये नहीं पता सर, हमारे बच्चों को ये नहीं पता कि जनसंख्या जो बढ़ी है इतनी, दुनिया में एक नंबर आ गए, उसमें 70% केवल युवा है, जो किसी टाइम पे 60% हुआ करते थे। पिछली जनगणना में 60% युवा थे, अभी 70% हो गए हैं। पूरी दुनिया को कैटर कर देंगे।
अतीक के लोग
अभी आप बोल रहे थे अतीक मर गया, उसको पुलिस के बीच में मार दिया गया। इसके पहले पालघर में 40 बख्तरबंद पुलिस वालों के बीच में हमारे साधुओं की हत्या हुई थी। आप जैसे कितने पत्रकारों ने उनके बारे में आवाज़ उठाई थी? एक बार दो बार पूछा होगा, मैं मानता हूँ। उसके बाद कितने दिन उस पर डिबेट चली थी, किसी ने नहीं पूछा। आज देख लीजिए अतीक अहमद मर गया, वो आतंकी, जिहादी, कट्टरपंथी मानसिकता वाला आदमी मर गया।
कुछ लोग तो मानने को ही नहीं तैयार है, बोलते हैं एक्स ex-MP मारा गया है।
ex-MP नहीं, वो एक्स आतंकी मारा गया है। उसके पीछे अब हमारे पुलिस वाले वो मरे थे पालघर वाले, उसके पीछे कौन से ओवैसी ने ट्वीट किया? किसी ने नहीं। अखिलेश यादव ने नहीं, प्रियंका गांधी वाड्रा, किसी ने नहीं ट्वीट किया। अब उसको छोड़ लो, हमारे एमएलए तो उमेश पाल भी थे, उनके पिताजी राजू पाल, वो मर गए, उसके ऊपर किसी ने ट्वीट किया? कोई ट्वीट नहीं आपको दिखेगा। ये सब सेक्युलरिज्म के सुरमा सिर्फ एक कट्टरपंथियों के पीछे ही आ जाते। क्यों? 3-4% जो उनको वोट मिलता है वही 4 कट्टरपंथियों का वोट है। अगर इनका समर्थन नहीं करेंगे तो हमारा दाना पानी सब बंद हो जाएगा। तो इनकी मजबूरी है। और मैं तो कहना चाहूँगा ये जो एनकाउंटर हो रहा है ना, वो असल में अभी राम राज्य चल रहा है। इसके पहले 2014 से पहले कैसा होता था पता है? कार सेवक को गोली मारी जाती थी, गोधरा में आग लगा दिया जाता था, जो हमारे सिख भाई है उनके गर्दन में टायर डाल के जला दिया जाता था। और आज कैसा हो रहा है? अब परिवर्तन देख लीजिए, अतीक का काला काल खत्म, सूर्योदय शुरू। अब कैसा हो रहा है? अतीक जैसे गुंडों को मारा जाता है, जिहादियों को गोली मारी जाती है, एनकाउंटर हो रहा है। तो इसका तो हमें स्वागत करना चाहिए। और मैं सब जिहादी मानसिकता वालों से कहना चाहूँगा, अगर तुम राम राज्य से खुश नहीं हो ना, तो हम परशुराम राज्य लाने की तैयारी कर रहे हैं। उसमें तो तुम या तो सीधा 6 फीट नीचे जाओगे या तो सीधा पाकिस्तान जाओगे, तो तैयार रहना।